हरे कृष्णा, आज है International Education Day. एजुकेशन यानी शिक्षा, जो आज बेसिक ह्यूमन नीड्स में अपना स्थान पा चुकी है। रोटी, कपड़ा, मकान के साथ अब अच्छा स्वास्थ्य और शिक्षा भी व्यक्ति की बुनियादी आवश्यकताओं की सूची में शामिल हो चुके हैं और होने भी चाहिए, क्योंकि इस दुनिया में एक अशिक्षित व्यक्ति का दुख केवल वो ही समझता है। बैंक में जाकर स्वयं का फॉर्म न भर पाना, बच्चों के स्कूल में टीचर की बात न समझ पाना, चार लोगों में खुद को छोटा और अयोग्य समझना, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिनका सामना एक अशिक्षित, अनएजुकेटेड व्यक्ति करता है। अक्सर देखा जाता है कि अशिक्षित लोगों से सलाह नहीं ली जाती, बड़े-बड़े डिसीजंस पे उनकी राय नहीं पूछी जाती और ऐसे लोगों को हमेशा साइडलाइन कर दिया जाता है। सीधी भाषा में कहें तो स्कूल कॉलेज न जाकर शिक्षा न प्राप्त करने से व्यक्ति के आत्मविश्वास और व्यक्तित्व पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। बात कड़वी है मगर सच भी कि लोग एक दूसरे से पूछते हैं कि क्या काम करते हो, क्योंकि उसी हिसाब से सामने वाला का सम्मान तय होता है। और यही कारण है कि आज लोग दोनों टाइम एक रोटी कम खाने को तैयार हैं, लेकिन वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल्स और कॉलेजेस में पढ़ाकर एक शिक्षित व्यक्ति बनाना चाहते हैं। लेकिन ज़रा एक सेकंड के लिए आंख बंद करके सोचिए, क्या केवल अच्छे स्कूल्स कॉलेजेस में पढ़ने से व्यक्ति शिक्षित और फिर सुखी हो जाता है? यदि ऐसा होता तो भौतिक शिक्षा से ही मानव जीवन मंगलमय हो जाता और सारे आई आई टीएंस, बिजनेसमैन और जितने भी लोग बड़ी-बड़ी कंपनीज में काम करते हैं वो तो दुनिया के सबसे खुश लोग होते होंगे। उनके जीवन में तो कोई कठिनाई और दुख होता ही नहीं होगा। पर क्या ऐसा है? बिल्कुल नहीं, बल्कि इसका पूरा उल्टा है। जो व्यक्ति जितनी बड़ी पोस्ट पर होता है उसके जीवन में उतना ही तनाव होता है और कई केसेस में तो लोग इतने शिक्षित होने के बाद भी एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस का अनुभव करते हैं, अपने अस्तित्व पर सवाल उठाते हैं कि भाई हम जिंदा ही क्यों हैं, क्योंकि चाहे जो कर लो आनंद मिल ही नहीं रहा। स्कूल चले गए, कॉलेज चले गए, इतनी सारी डिग्रियां ले ली, इतना सारा पैसा ले लिया, फिर भी खुशी मिल ही नहीं रही। इसका कारण है आध्यात्मिक शिक्षा का अभाव। केवल भौतिक शिक्षा प्राप्त कर अपने जीवन में धन इकट्ठा करते रहना बिल्कुल वैसा है जैसा बिना गंतव्य के ट्रेन में बैठ जाना, बिना डंबल के एक्सरसाइज करना। इसलिए समय के रहते आध्यात्मिक ज्ञान का महत्व समझना होगा। किसी प्रामाणिक गुरु के आश्रय में उनसे आध्यात्मिक शिक्षाएं लेकर हमें हमारे वास्तविक स्वरूप को जानना होगा, जो है आत्मा, और फिर आत्मा के पोषण के लिए कार्यरत होना होगा, क्योंकि आत्मा का पोषण भोजन से नहीं भजन से होता है, भगवान के नाम, रूप, गुण और लीला से होता है। तो इस Education Day पर आइए spiritual education यानी आध्यात्मिक शिक्षा की दिशा में एक कदम आगे बढ़कर वास्तविक रूप से शिक्षित होने का प्रयास करें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.